नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। दोस्तों, खाद्य सुरक्षा योजना की अंतिम तिथि को लेकर मैंने चैनल पर वीडियो डाल दिया है, तो एक बार फिर से आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि 30 अप्रैल 2022 से खाद्य सुरक्षा योजना में फॉर्म अप्लाई करने की लास्ट डेट है। उससे पहले पहले आप है जो अगर आप पात्रता रखते हैं खाद्य सुरक्षा योजना में फॉर्म भरने की, तो आप है जो अप्लाई कर सकते हैं 30 अप्रैल 2022 से पहले पहले। लेकिन उस वीडियो के नीचे कमेंट आ रहे हैं और व्हाट्सएप के ज़रिए भी मेरे पास मैसेज आ रहे हैं कि सर आखिर कितने लोग हैं जो अब तक इस योजना में आवेदन कर चुके हैं, जुड़ चुके हैं। तो यहाँ पर दोस्तों एक भास्कर न्यूज़ है जिसको आप यहाँ पर देख सकते हो। खाद्य सुरक्षा योजना 10 लाख लोगों को जोड़ने के लिए खुले पोर्टल पर मैच 22 दिन में आवेदन करने वालों की जो संख्या है वो 9 लाख पार, यानी कि दोस्तों 9 लाख से अधिक आवेदन है वो आ, कल की डेट तक है जो हो चुके थे। तो यहाँ पर दोस्तों जो आज की तीस अप्रैल तक बंद करने की जो अपडेट आई है वो इस वजह से आई है क्योंकि 22 दिन में 9 लाख आवेदन हो चुके थे और कल और आज मिलाकर दोस्तों 10 लाख से ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो इस वजह से एक बार उनको क्या है कि जितने भी फॉर्म है उनको चेक किया जाएगा। उसके बाद है जो मान लो अगर 10 लाख आवेदन है जो कंप्लीट हो जाते हैं तो पोर्टल है जो स्थायी रूप से बंद रहेगा। अदरवाइज हो सकता है कि सरकार द्वारा मान लो 10 लाख कंप्लीट नहीं होते, अपात्र लोगों का नाम हटाया जाता है और संख्या कम रह जाती है, तो एक बार फिर से पोर्टल को ओपन किया जा सकता है। तो यहाँ पर कुछ भी कहना अभी संभव नहीं है। लेकिन जो नौ लाख आवेदन हुए हैं वो कैसे हुए हैं, किस प्रकार जो है आप यहाँ पर देख सकते हो। इसको थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। राज्य सरकार ने खाद्य सुरक्षा 10 लाख नए नाम जोड़ने की घोषणा की थी। करीब दो साल बाद पोर्टल शुरू हुआ, जिस पर रुझान इतना है कि 22 दिन में ही आवेदन 9 लाख के पार पहुंच गए, जिनमें शहरी क्षेत्रों में सोमवार तक एक लाख तैंतीस हज़ार सात सौ तेईस और ग्रामीण क्षेत्रों में सात लाख छियासठ हज़ार तीन सौ तीस आवेदन है वो आ चुके हैं। यानी कि मंडे तक की ये अपडेट है। अब तक प्रदेश में करीब चार पॉइंट छियालीस करोड़ लोगों को राशन में गेहूं मिला था और खाद्य सुरक्षा योजना के लाभार्थियों की संख्या वो शहरी क्षेत्र से करीब साठ लाख है और ग्रामीण क्षेत्र से दोस्तों यहाँ पर कम से कम पौने चार करोड़ है जो संख्या है खाद्य सुरक्षा में राशन लेने वालों की। इतने दिन पोर्टल बंद रहने की वजह से पहले आवेदन करने वाले करीब एक लाख सैंतालीस हज़ार लोगों के आवेदन पेंडिंग भी पड़े थे, जो पहले 2018 में जिन्होंने अप्लाई कर रखा था। गौरतलब है कि nfsa सूची में नाम जोड़ने के लिए शहरी और ग्रामीण क्षेत्र में बत्तीस जो कैटेगरी रखी गई थी, उन कैटेगरी में अंत्योदय परिवार, बीपीएल, स्टेट बीपीएल परिवार, सामाजिक पेंशन योजना के लाभार्थी, साथ ही जो एकल महिला हैं, विधवा वगैरह, श्रम विभाग में जो पंजीकृत यानी लेबर कार्ड वाले, इसके अलावा कचरा बीनने वाले परिवार सिटी में और सिटी में जो घरेलू कामकाजी वाली महिला हैं, साथ ही जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं और साइकिल रिक्शा चालक, कूली वगैरह जो भी एड्स एवं सिलिकोसिस रोग से ग्रस्त लोग हैं, बत्तीस श्रेणियां हैं, उन लोगों को है जो शामिल किया जा रहा है अभी 2022 में। आगे थोड़ा सा देख लेते हैं दोस्तों कि इस बार है जो आपको राशन के साथ में क्या क्या मिलने वाला है। तो ये थोड़ी सी महत्वपूर्ण अपडेट है, जिनका नाम जुड़ चुका है या जिनको खाद्य सुरक्षा का लाभ मिल रहा है। प्रदेश में राशन की दुकानों पर गेहूं के अलावा चाय व नमक भी उपलब्ध कराए जा रहे हैं। इसके लिए विभागीय समीक्षा बैठक में मुख्यमंत्री ने निर्देश दिए थे कि राशन की दुकानों पर राज चाय नाम करके दो सौ रुपये किलो और सांभर नमक जो कि सांभर लेक जयपुर में बनता है दस रुपये किलो में निर्धारित है। चाय की खरीद यहाँ पर दोस्तों one seventy three point two five रुपये यानी एक सौ तिहत्तर रुपये प्रति किलो में खरीदी जाएगी। इसमें दोस्तों यहाँ पर निगम को सवा पाँच रुपये प्रति किलो मार्जिन मिलेगा और वहीं डीलर को है जो बीस रुपये किलो प्रति लाभ मिलने वाला है। तो कुल मिला के यहाँ पर दोस्तों आपको राशन की दुकानों पर अब चाय पत्ती और नमक है वो मिलने वाला सस्ते दाम में। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, आवेदन करने वालों में जो ग्रामीण की संख्या यहाँ पर साढ़े सात लाख से ऊपर है और डेढ़ लाख के करीब है जो शहरी क्षेत्र से आवेदन है और टोटल मिला के नौ लाख से ऊपर है जो संख्या हो रही है। और आज डेट तक दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग है जो दस लाख से ऊपर आवेदन हो चुके होंगे। अभी तीस अप्रैल बाकी है, चार से पाँच दिन का टाइम है, तो अभी और भी आवेदन आएंगे। लेकिन दोस्तों ये कंप्लीट आवेदन नहीं है, इनको लेवल फर्स्ट और सेकंड पर है जो बारीकी से चेक किया जाएगा। उसके बाद है जो अगर जो लोग पात्रता रखे हैं उनको अब फॉर्म है जो अप्रूव किया जाएगा, अदरवाइज फॉर्म है जो डायरेक्ट रिजेक्ट कर दिया जाएगा। चलिए अब यहाँ पर देखते हैं योजना में अपात्र वालों के करीब 45 लाख नाम हटाए गए हैं। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हो पात्रता नहीं रखते हैं लोग, फिर भी जो उन्होंने फॉर्म अप्लाई कर दिया है, तो आप लोग टेंशन ना लें। अभी हो सकता है कि ये संख्या और भी ज़्यादा बढ़ जाए अपात्र लोगों की और संख्या है जो जो, जो इसकी लास्ट डेट है अप्लाई करने की वो आगे बढ़ जाए। इसको थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। गौरतलब है कि विभाग ने पिछले दिनों सरकारी कर्मचारियों, अपात्र और गेहूं ना ले रहे करीब 45 लाख से ज़्यादा नाम है जो निरस्त किए थे। जांच के बाद गेहूं लेने वालों में करीब अस्सी हज़ार से ज़्यादा सरकारी कर्मचारियों के नाम हटाए गए। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हो अस्सी हज़ार से यानी एक लाख के समथिंग जो सरकारी कर्मचारी हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉई है, वो है जो गेहूँ ले रहे थे, आप देख सकते हो यहाँ पर। इनके अलावा एक साल से गेहूं नहीं लेने वाले करीब तीन लाख जिनकी डेड हो चुकी है उनके करीब आठ लाख और विवाह के बाद बाहर गए लगभग पाँच लाख के करीब और दो तीन बार नाम जुड़वाने वाले करीब अट्ठारह लाख आवेदनों को है जो लिस्ट से हटा दिया था। और यहाँ पर दोस्तों इसकी जो संख्या है वो भी यहाँ पर बढ़ने वाली है दुकानों की जो डीलर हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है कि दस लाख नए नाम जुड़े हैं तो डीलर पर है जो अतिरिक्त भार ना बढ़े, इसके लिए है जो सरकार ने पाँच हज़ार राशन दुकानों के लिए भी प्रपोजल दिया है। तो दूसरी ओर प्रदेश में पाँच हज़ार नई राशन दुकानें भी खोली जाएगी। इसको लेकर विभाग ने हर जिले के जो डीएसओ होते हैं, जिला लेवल अधिकारी, रसद अधिकारी होते हैं उनसे प्रपोजल मांगे थे कि किस जगह कौन कौन से दुकानों की रिक्वायरमेंट है, नई दुकानों की। पहले करीब दोस्तों छब्बीस हज़ार दुकानें हैं और नई खुलने से अब है जो टोटल मिला के इकतीस हज़ार दुकानें होने वाली, जिससे क्या है कि आपको समय पर राशन मिल जाएगा और डीलर पर है जो अतिरिक्त भार नहीं पड़ेगा। तो कुल मिला के यहाँ पर दोस्तों लगभग मेरे अकॉर्डिंग 10 लाख आवेदन कंप्लीट हो चुके हैं, लेकिन आप आवेदन कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि अब है जो आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल आप कर सकते हैं। तीस अप्रैल लास्ट डेट है। अपात्र लोगों के अभी इसमें से नाम हटाए जाएंगे, फिर नाम हटाने के बाद एक बार फिर से काउंटिंग की जाएगी। हो सकता है कि काउंटिंग करने के बाद आपके फॉर्म की जो संख्या है वो सात लाख आठ लाख रह जाए, तो दो तीन लाख फॉर्म और भरवाने के लिए यहाँ पर डिपार्टमेंट हो सकता है डिपार्ट जो लास्ट डेट है उसको आगे बढ़ा दे, या फिर जो इसके रिगार्डिंग दोस्तों जो भी लेटेस्ट अपडेट आएगी, नोटिफिकेशन आएगा, तब आपको इस चैनल पर सबसे पहले वीडियो के माध्यम से जो जानकारी दे दी जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल प्रेस करें। Thanks for watching.